PK यानी कि prashant kishor ने अपनी पत्ते आज खोल दिए हैं और वो सीधे सीधा उन्होंने कहा है कि वो कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं बनाएंगे और अगर पॉलिटिकल पार्टी बनाएंगे तो जो उनके संग है उनकी भी वो पार्टी होगी। साथ ही उन्होंने ये कह दिया है वो nitishkumar और लालू प्रसाद यादव से अलग राजनीति करेंगे। bihar की जो राजनीति रही है वो हमेशा जातिवाद की जा-, राजनीति रही है कहीं ना कहीं, तो वो जातिवाद से उठ के राजनीति करेंगे। अभी हमारी मौजूदगी patna university में हमारे साथ कुछ छात्र हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि वो छात्रों के और युवाओं के नेता हैं। हम इनसे जुड़ते हैं, ये उनको कितना नेता मानते हैं और उनको ये नया bihar बनाने में कितना सपोर्ट करेंगे, कितना सपोर्ट करेंगे prashant kishor को नया bihar बनाने में।
देखिए, सबसे पहले कि PK कब बी के कोई नहीं जानता है, कोई नहीं जानता।
हाँ, कब भी के कोई नहीं जानता,
आज कोई पॉलिटिकल पार्टी इनको अप्रोच कर ले और कहे कि PK जी बोरिया बिस्तर संभालिए और इधर आइए, हैंडसम सैलरी देंगे, तो ये, ये मैनेजमेंट के आदमी है, पॉलिटिक्स नहीं है ना।
हम्म, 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 हाँ, अच्छा,
आप अगर पैसे के दम पर कुछ डेटा इकट्ठा कर लिए, लोगों को टेक्स्ट भेज रहे हैं, मैसेज भेज रहे हैं, तो ये पूरे पॉलिटिकल, अ, स्ट्रक्चर का एक छोटा सा हिस्सा है, बहुत छोटा हिस्सा है।
हम्म, हम्म,
दूसरी बात आप कह रही थी कि, अ, bihar में जाति नहीं, bihar में अलग आप जो जातीय व्यवस्था को देख रहे हैं, इस समाज की ज-, जो जातिगत व्यवस्था सच्चाई है और उसमें अलग-अलग समय पर सामाजिक बदलाव हुआ है। जो सोसाइटी के सबसे पिछड़े लोग हैं, दलित एक तबका है, जो पिछड़ा तबका है, जो इस कैंपसों में नहीं था, जो नौकरियों में नहीं था, उसके लिए अलग-अलग समय पॉलिटिकल पार्टियां लड़कर उसको वहाँ तक पहुँचाया है। और ये कह रहे हैं कि हम जातिवाद की राजनीति नहीं करना है।
हम्म,
आप क्या, आप दरअसल एक, फिर आप अगर जातिवाद की राजनीति ना करने आए हैं, आप जो कह रहे हैं, तो आप फिर जाकर धर्म की राजनीति कीजिएगा जैसे bjp कर रही है, इसमें भी मुझे कोई गुंजाइश नहीं है।
हम्म,
ये बात हो सकता है कि आप कल धर्म की राजनीति करें, कोई डाउट नहीं है।
हम्म,
दरअसल prashant kishor bihar में भाजपा के लिए ज़मीन तैयार करने आए हैं।
हम्म,
ये इन्होंने अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टियों के साथ काम किया।
हम्म,
आज के दौर में अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टियों के साथ जो लोग काम कर रहे हैं, जो एक्टिविस्ट हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं, bjp उनको बख्श नहीं रही है। और ये कौन सा ऐसा सुरक्षा कवच लेकर आए हुए हैं कि ये तमाम चीज़ कर रहे हैं, लेकिन इन पर bjp कोई एक्शन नहीं ले रही है।
हम्म, हम्म,
तो ये समझने वाली बात है। ये bihar के जनता को बरगलाने आए हैं, भरमाने आए हैं। और पटना विश्वविद्यालय की जो पॉलिटिक्स है, इनकी पॉलिटिक्स bihar में नहीं चलने देगी।
लेकिन उन्होंने तो ये कहा है कि वो पटना विश्वविद्यालय आए, स्टूडेंट से मिले, स्टूडेंट का समर्थन भी मिला है।
अब जिस तरह से प्रशांत किशो-, अ, prashant kishor का कोई पॉलिटिकल लाइन नहीं है, यहाँ ऐसे दर्जनों छात्र और छात्र नेता उजर कुर्ता में आपको मिल जाएगा जिसका कोई पॉलिटिकल लाइन नहीं है, इधर उधर एन प्रकरण करना है, तो हो सकता है उन्हीं लोगों से मिले होंगे और उनको लगता होगा कि हम पटना विश्वविद्यालय के हम महारथियों से मिल लिए।
हाँ, हम्म, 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 हम्म,
तो ये भ्रम हो सकता है, भ्रम किसी को भी हो सकता है।
हम्म।
किसी को, हमको ही भ्रम हो सकता है, आपको ही भ्रम हो सकता है, तो prashant kishor को भ्रम है।
हम्म।
और जिन लोगों के साथ ही लेकर चल रहे हैं ये लोग, जिस तरह से ये दूसरी पार्टियों को लूटे हैं, ये लोग इनसे अपना जीवन चलाएंगे।
हम्म।
जीविकोपार्जन तो चलना चाहिए ना।
हम्म।
ऐसे ऐसे लोग आते रहते हैं।
हम्म।
इसके, इसके पहले आई थी ना पुष्पम प्रिया चौधरी, शायद यही नाम था, वो भी कही थी कि तीस सालों में कुछ नहीं हुआ, हम जातिवाद की राजनीति नहीं करेंगे, बला बला एंड बला।
हम्म। हम्म।
आज कहाँ है, मिलती नहीं है, ट्विटर पर सिमट गई हैं।
हम्म।
ये भी ट्विटर पर जाकर सिमट जाएंगे।
लेकिन prashant kishor ने यह भी कहा है कि सत्रह हजार से अठारह हजार लोग उनके साथ हैं।
जब आ, प्रेस इंटरव्यू दे रहे थे तो हमारे फ़ोन पर एक मैसेज आया, तो मैं उस पर क्लिक किया, तो पता नहीं मैं उस क्लिक किया तो मैं सीधा prashant kishor ने कोई पेज बनाया है, मैं उस पर चला गया।
हम्म। अच्छा।
तो वैसे अगर सत्रह हज़ार लोगों को मैसेज भेज दिए हैं, डाटा कहीं से लेकर, मेरा डाटा खरीद कर, और कह रहे हैं कि हम सत्रह हज़ार लोगों से जोड़ दिए हैं, तो भाजपा भी एक समय मिस कॉल मार देने पर उसका सदस्य बन जाता था।
हाँ, हाँ। नहीं, ये क्या मैटर हुआ कि जब प्रो-, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो आपके पास उनका मैसेज आया, क्या है ये पूरा मामला?
अब देखिए, हमारा मोबाइल नंबर है, तो हमारी कंपनी हमारा मोबाइल नंबर बेच देती है डाटा के रूप में किसी को भी, तो ये डाटा खरीदे हैं, तो वहाँ से इन्होंने मैसेज ड्रॉप किया, एक सेंटर बनाकर एक मैसेज ड्रॉप कर दिया कि भाई इस लिंक को क्लिक कीजिए, और कोई भी पहला लिंक आता है तो क्लिक करेगा ही, तो क्लिक किए तो हम उस पेज पे चले गए।
हाँ। हाँ। अच्छा। हाँ, हाँ। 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 क्लिक कीजिए। हाँ। हाँ। हाँ, तो मतलब आपको पता नहीं था लेकिन आप पेज पे चले गए।
हाँ, हम चले गए, हम सुन रहे थे पहले से, इंटरव्यू हम सुन रहे थे।
हाँ। अच्छा।
तो अब अगर, अगर ऐसे ऐसे सत्रह हज़ार डाटा खरीद लिए हैं और कह रहे हैं कि हम सत्रह हज़ार लोगों को जोड़ लिए हैं, तो भाजपा भी मिस कॉल पार्टी मार के बनाई थी, तो आप भी भाजपा की तरह मिस कॉल पार्टी बनेंगे फिर।
हम्म। हम्म। चलिए, क्या लगता है prashant kishor कितना उतरेंगे राजनीति में?
उतरेंगे नहीं, वो डूब जाएंगे।
डूब जाएंगे।
हाँ, वो डूब जाएंगे, क्योंकि दरअसल bihar का मिजाज कुछ अलग है।
हम्म।
और prashant kishor जो करने आए हैं, बहुत ही जल्द ही उनका जो पोल खुल जाएगा कि जिस फांसीवाद की राजनीति को मजबूत करने आए हैं, कि हिंदुस्तान में वो पूंजीवाद की राजनीति को, फांसीवाद की राजनीति को मजबूत करने आए हैं, क्या उनका संघर्ष की क्या गाथा रही है, उसका उनके आंदोलन का क्या इतिहास रहा है, उनके किसी संघर्ष का इतिहास रहा है, न उनके किसी तरह के आंदोलन का इतिहास रहा है, न छात्र आंदोलनों का इतिहास रहा है, न मजदूर आंदोलनों का इतिहास रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो ऊपर से कहीं चुनाव मैनेजमेंट के लिए, अलग अलग पार्टियों के चुनाव मैनेजमेंट के लिए, जैसा साथी ने कहा कि पी
तो मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि वो अकेले राजनीति नहीं कर रहे, वो कहीं ना कहीं सारे लोगों को समटा के राजनीति कर रहे हैं,
राजनीति कर ही नहीं रहे हैं, वो पहले से भी राजनीति करते नहीं आए हैं, आज भी उनका विजन क्लियर नहीं है।
रणनीति बना रहे हैं।
हाँ, वो रणनीति बना रहे हैं, वो खुद कह रहे हैं ना कि वो पार्टी बनाएंगे, नहीं भी बनाएंगे, तो ये वो क्लियर तो करें कि उनको करना क्या है।
हाँ।
दरअसल उनको करना कुछ नहीं है, उनको बार्गेन करना है, अलग-अलग पार्टियों से बार्गेन करना है।
हम्म।
और bihar में bjp के लिए पूंजीवाद की राजनीति और फांसीवाद की राजनीति के लिए जमीन मजबूत करना है, उसके लिए जगह बनाना है।
दो हज़ार 24 के चुनाव के लिए bihar की धरती के लिए वो bjp का बेस बना रहे हैं।
एग्जैक्टली वही वो विशेष बेस बनाने ही आए हैं। जैसे ही आप कहते हैं कि मैं जात पात के ऊपर से उठ के राजनीति में करने आया हूँ, जैसा पुष्पम प्रिया ने पिछले दिनों कहा था, आप bihar में जातीय राजनीति का एक अपना वो उसमें दरअसल अलग अलग जातियों ने अलग अलग समय पर अपना असर्ट किया है, नीचे की जातियों ने असर्ट किया है। इसको दरअसल कैपिटलिस्ट क्लास और शासक वर्ग ने ये कहा कि जात पात की राजनीति है। जात पात की राजनीति पहले होती आई थी, नीचे की जातियों ने जो असर्ट किया वही ओरिजिनल राजनीति थी। तो ये कह करके आप कहीं ना कहीं वही धार्मिक जो bjp की एक है बहस, वो हिंदुत्व की बहस की जातियाँ तोड़ विद्युत्व की बहस और पूंजीवाद फांसीवाद की बहस में आप उसी को स्मूथली चलाने के लिए, स्मूथ जमीन स्मूथ करने के लिए आए हैं।
कितना सपोर्ट है prashant kishor को आप लोगों का, क्योंकि युवा को जोड़ रहे हैं अपने पार्टी में और बोल भी रहे हैं कि हम युवा से ही आगे बढ़ेंगे, नए जनरेशन के लोगों को आगे ले जाएंगे।
देखिए, जो भी पॉलिटिकल पार्टी आती है उसका यही कहना होता है कि हम यूथ को लेकर के आगे बढ़ेंगे।
हाँ। हाँ।
bjp भी आई थी पिछले दिनों चुनाव में, bihar की जब चुनाव थी, विधानसभा चुनाव था, तो उन्होंने कहा कि सबसे अधिक हम यूथ को लेकर के आगे बढ़ेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
या जो भी पॉलिटिकल पार्टी आती है सब यही कहते हैं। या मुकेश सहनी आए, वो उन्होंने भी यही कहा।
हम्म।
तो prashant kishor भी आए तो उन्होंने कहा, तो ये कोई बड़ी नई बात नहीं है।
मतलब समय के साथ बदल जाएगा सब कुछ।
बिल्कुल, देखिए सबसे पहली बात है कि कहीं ना कहीं राजनीति जो होती है एक आपके विचारधारा के बेस पे, विचारधारा के आधारशिला पे आपकी राजनीति की नींव खड़ी होती है। अगर वो विचारधारा आपके पास नहीं है और अभी तक prashant kishor ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, उसमें ना तो अपने विचारधारा को प, क्या उनकी विचारधारा है उनको कुछ क्लियर नहीं किया, तो क्या हम यह समझे अगर वो जाति की राजनीति नहीं कर रहे हैं तो या तो धर्म की राजनीति कर रहे हैं, ठीक है। और अगर ये कह रहे हैं कि धर्म की राजनीति भी हम नहीं कर रहे हैं, तो क्या हम यह समझे कि वो कम्युनिस्टों की राजनीति करने आए हैं? क्योंकि कम्युनिस्ट की राजनीति तो वो कर नहीं सकते, क्योंकि समय समय पर उन्होंने दूसरे संगठन से, दूसरे पॉलिटिकल पार्टी से रुपया लेकर के हायर हुए हैं और उनके लिए काम किए। तो क्या हम यह नहीं समझ सकते कि 2024 नज़दीक है और विधानसभा, bihar विधानसभा का चुनाव भी नज़दीक है, तो इन्होंने bjp के लिए bjp से रुपया लिया होगा और उनके लिए ये हायर हुए हैं।
तो आपको ये नहीं लगता क्या कि वो सच में bihar को बदलना चाहते हैं?
और जी बिल्कुल नहीं। अगर आप मान लीजिए कि मैं कहीं जाता हूँ और क-, मैं जैसे मैं कुछ लिखता हूँ, कंटेंट राइटिंग करता हूँ, आप पत्रकारिता के क्षेत्र से हैं, मैं कंटेंट राइटिंग करता हूँ, आप भली भांति इस चीज़ को समझेंगे। मैं कंटेंट राइटिंग करता हूँ, किसी ने मुझे हायर किया एक मंथ के लिए कि ये मेरे, मेरा कंटेंट राइटिंग करेगा, मैंने वहाँ किया। फिर किसी दूसरे लोगों ने हायर किया, वहाँ करूँगा। फिर अगर तीसरे लोग अगर वो कंटेंट राइटिंग छोड़ करके यह कहने लगे कि मैं किसी एक विचार, खास विचारधारा के लिए लिखूंगा, तो क्या आप यह समझेंगे कि वो खास विचारधारा के लिखेंगे?
क्या आप यह न समझेंगे कि वो खास विचारधारा वाले व्यक्तियों ने उनको रुपया लेकर के हायर कर लिया होगा और इसलिए ये कह रहे हैं कि ये रुपया लेकर के खास विचारधारा की प्रचार करेंगे? तो हो सकता है कि bjp यह सोच रही है कि हमारा तो पिछले विधानसभा चुनाव में उन्होंने देख लिया है ना, या इस पिछले लोकसभा चुनाव में उन्होंने देखा bihar में कहीं भी उनका जब तक ज़मीन पे नहीं उतरी तो उनका काम नहीं बना। तो जब वो prashant kishor कह रहे हैं कि हम चंपारण से अपनी राजनीति की शुरुआत करेंगे, अपने पैदल यात्रा की शुरुआत करेंगे, क्या हम यह नहीं समझ सकते हैं कि bjp ने यह कहा होगा कि हम ज़मीनी स्तर पे जब तक नहीं उतरेंगे तब तक bihar की राजनीति में हम अपना पक्ष नहीं रख सकते, इसलिए मैं तुम्हें हायर करता हूँ और तुम जाओ ज़मीन पे पैदल यात्रा करो, लोगों को जोड़ो। हम तो ये भी समझ सकते हैं। तो prashant kishor से वैसे ही लोग जुड़ रहे हैं जिनका ना तो कोई पॉलिटिकल एंगल है, ना ही कोई यह लक्ष्य है कि हमको वहां तक पहुंचना है।
तो आपको ये लगता है कि युवाओं के लिए वो कुछ नहीं करेंगे, सिर्फ बातों नहीं बातें हैं।
बिल्कुल नहीं। जो आदमी बिजनेस करता हो उसे बिजनेस ही दिखता है।
चलिए
जो आदमी यह सोचता हो कि मैं किसी के यहाँ से रुपया लेता हूँ और हायर हो जाता हूँ, उसे सिर्फ यही दिखेगा कि मैं मुझे दूसरा भी रुपया दे, है ना।
चलिए देखिए, patna university के छात्रों का सीधा सीधा यही कहना है कि pk राजनीति नहीं कर रहे हैं, वो रणनीति ही बना रहे हैं कि किसी पार्टी का बेस मजबूत करने के लिए bihar की धरती पर। अब ये तो वक्त बताएगा कि पीछे pk की रणनीति और राजनीति किस तरीके से bihar की सियासत में हड़कंप मचाएगी। स्नेहा गुप्ता की रिपोर्ट, kashish news, पटना।